अगर आप direct selling की field से हैं तो आपके लिए team बनाना बहुत ही ज़रूरी होता है यही नहीं, netto marketing में भी अच्छी team बनाना बहुत ही ज़रूरी है आज हम दुनिया की किसी भी field में चले जाएं बिना एक अच्छा team बनाएं उसमें हम सफलता और success को हासिल नहीं कर सकते अगर आप एक office चलाते हैं तो अभी एक अच्छा team बनाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि team के बिना हम लंबी success हासिल नहीं कर सकते इसलिए हम यहां 12 team building success tips आपको बताने वादे हैं अगर आप एक अच्छा team build करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको खुश रहना होगा अगर आप खुश रहेंगे तो आप से लोग जल्दी impress होगे क्योंकि हर कोई किसी ना किसी tension में रहता है इसलिए जो भी आपको देखीगा वो सबसे पहले आपके happy nature से impress होगा और कहा जाता है first impression is the last impression जब आपका पहला impression किसी पर अच्छा रहेगा तो वे आप से मिलने में ज्यादा time नहीं लगाएगा आपके happy nature की वजए से कोई भी new member या फिर नया guest अपनी problem और doubts आपके सामने रख पाएगा और आप आसानी से जान पाओगे कि सामने वाला विखती क्या चाहा रहा है जैनिन happy रहे दूसरा be prepared for guys नए विक्ति के लिए हमेशा तियार रहे दूसरा point किसी भी नए member से मिलने से पहले अपने आपको तयार रखे एक अच्छा team बनाने के लिए आपको पहले से ही तयारी करके रखना होगा खास करके जब भी हम नए member से मिलते हैं तो हमें इस बात की तैयारी करके रखना होगा कि सामने वाले से हमें क्या question करने चाहिए या फिर वो हमसे क्या क्या question कर सकता है जो जो में में question है उसका answer हमेशा अपने पास रखे और अपनी dress एकदम perfect रखे ताकि member आपको देखे तो impress हो because first impression is the last impression तीसरा meet new guys with confidence अपने नए guest के साथ confidence के साथ मिलिए जब भी हम किसी guest के साथ मिलते हैं तो हमें पूरे confidence के साथ मिलना है उनसे हमारे confidence को देखकर सामने वाला हमारे साथ जुणने के लिए तयार हो जाता है और वह देखता है कि आपके अंदर इतना confidence है तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं इसलिए वो हमसे जुणने को तयार हो जाता है किसी भी नए member से मिलने से पहले और मिलने के बाद हमें अपने आपको 100% confidence के साथ उनसे मिलना है और अपने business plan को या अपनी presentation को भी पूरे confidence के साथ नए member या नए guest के सामने रखें हमेशा इस बात को ध्यान में रखें कि किसी भी चीज या plan को बताने से पहले आपको खुद उस company का business plan के बारे में पूरी तरह से जानकारी होनी चाहिए इसके लिए आपको अपने plan की अच्छे से study करना बहुत जुरूरी है तब ही आप सामने वाले को अच्छे से convince कर सकेंगे और अपनी team में join करवा पाएंगे business plan को लेकर जो भी स्वाल होगा उसको आप clear कर पाओगे इसलिए अपने business plan को पहले से ही अच्छे से study करके रखें make him comfortable नए वेक्ति को comfortable महसूस करवाएं जब भी कोई new guest आप से मिलने आता तो उसे comfortable feel कराएं आप उसके लिए अजनभी हैं उससे आप अच्छा relation बना लें आपका उनसे एक अच्छा relation बन जाए जिससे वह आपकी बातों और feeling को आसानी से समझ पाएगा नमबर पाद explain opportunity plan with proudly गरव के साथ आफसर योजना business plan की व्याख्या करें confidence के साथ अपना plan बताएं कोई भी व्यक्ति किसी भी ordinary company या ordinary plan के साथ जोइन नहीं करना चाहेगा company या company का plan special है ordinary है आपकी presentation देने के तरिक्के पर भी निर्बर करता है कि आप किस तरह से उसको plan दिखा रहे है आप जितना गरव के साथ अपना business plan सामने वाले को दिखाओगे उतना ही अच्छी तरह से आपकी company का plan के साथ सामने वाला जोड़ना चाहेगा हमेशा याद रखें marketing line में especially net of marketing में आपको हमेशा 90% तक negative result मिल सकता है नए व्यक्ति अगर आपके साथ जोइन ना करें तो इस से परिशान होकर अपना confidence कम ना करें क्योंकि जो 10% result मिलेगा वह आपके काम के लिए काफी होता है दोस की तरह व्यवार करें ना कि बोस की तरह उसे बोसा दिलाना कि इस काम को करने में आप उसको पूरा support करेंगे इस काम को करने के लिए आप उनकी help करेंगे चाहे वैं sales को बढ़ाने में हो या किसी member को plan देने में हो या team build करने में आप उनके supporter हो उनकी help करेंगी ऐसा कहने पर और करने पर वह member आपके साथ लंबे समय तक जुड़ा रहेगा और जल्दी वह आपकी तरह एक अच्छा leader बन जाएगा अगर नए member आपके साथ है तो उसे अपने साथ involve करेंगे चाहे आप sales presentation दे रहे हो या फिर business plan के बारे में किसी से बात कर रहे हो अगर वह नए member आपके साथ शामिल नहीं हो रहा है तो दो मिनिट तक दो मिनिट रुक कर उससे बात करें उसे सफलता के बहुत से उधारन दे जब आप किसी नए व्यक्ति को अपने business plan बता रहे हो तो उस समय बीच बीच में उसे आपके कंपनी के या आपके साथ के लोगों की success के बारे में भी बताएं नमबर नो, let him visualize उसे सफलता दिलाएं या visualize कराएं जब आप किसी को business की खूबियों के बारे में बताओ तो सिर्फ यह नहीं बताओ कि आपने क्या हासिल किया है दूसरे लोगों ने क्या हासिल किया है उसे आप जो सफलता का example दिखा रहे हैं उसमें उसका भी होना बहुत ज कोशिश करें visualize करवाएं इस business में सफलता पा सकता है नमबर 10 make him feel he can do this उसे एहसाद करवाएं कि वह भी ये कर सकता है जब आप नए वेक्ति को comfortable feel करवा देते हैं तो एक दोस्त की तरह पेश आते हो अपना business plan opportunity के बारे में बता देते हो उससे और उससे सफलता ही कलपना करवा कई बार fail भी हुआ है लेकिन कोशिश करते करते प्रैक्टिस करते करते सीख जाते हैं प्रैक्टिस make man perfect प्रैक्टिस करने पर ही लोग सफल होते हैं नमबर 11 introduce with seniors उसे अपने senior और साथ में काम करने वाले से मिलाएं जब आदमी आपके साथ join होने के लिए ready हो जाए या 50% भी conversation हो जाए तो उसे अपने senior और अपने साथ काम करने वाले से जरूर मिलाएं इससे उस पर positive परभाव पड़ेगा कि उसके जैसा बहुत से लोग इस तरह के काम कर रहे हैं अगर आपको doubt है कि आप new guest कोई question किया या सवाल को clear नहीं कर पाए हैं तो senior के सामने उसके सामने इस बा बात को positively खतम करें अपनी सारी planning जो आपने की थी implement करने के बाद आखिर में नए व्यक्ति को positively joining करवाएं उनसे कोई negative सवाल पूछना positively बात को समझाना और उनको join करना चाहिए उनकी touch में रहना चाहिए इससे member आपसे जूड़ा रहेगा तो दोस्तों ये थे 12 tips जिनको अपन आकर आप एक अच्छा टीम बिल्ड कर सकते हो साथ में बहुत सारे लोगों को टीम में join करा सकते हो और उनको अपने जैसे और अपने से बहतर लीडर बना सकते हो इससे आपको एक अच्छा income और time freedom मिल सकता है यह जानकर यह आपको जरूर अच्छी लगे होगी तो वीडिय कर देजेगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा दोस्तों आज की ओडियो बुक में बस इतना ही मिलते है नेक्ट ओडियो बुक में तब तक के लिए धन्यवाद